राखी सावन जिनका असली नाम नीरु बेदा है एक भारतिय डांसर, मॉडल और अभिनेत्री है जो हिंदी, कंणर, मराठी, उडिशा और तेलगो फिल्गों में सहायक भूमिकाए निबाती आई है राकी ने साल 2009 में भारतिय रियालिटी टेलिविजन शो बिग बॉस एक के पहले सीजर में एक प्रतियोगी थी और 2020 में बिग बॉस 14 में एक चालेंजर और फाइनलिस्ट के रूप में शामिल होई राकी सावन्त को ड्रामा क्वीन कहा जाता है वो पब्लिक में जैसी दिखती हैं वैसी ही असल जिंदगी में भी है ये बात कई लोग बोलते हैं और अब सिलेप्रेटी शेफ हर्च दिखशित ने भी ऐसा ही कुछ कहा राकी हर्च की क्लाइंट रही है हर्च ने राकी के साथ अपनी फणी अनुबव बताया उन्होंने बताया कि राकी फोन पर मोल भाव करती है हर्च, रनवीर कपूर, राल्याभट, आधित्यरोय, कपूर और शाहित कपूर के क्लाइंट रहे हैं उन्होंने बताया कि ये बिजनेस कैसे शुरू हुआ हर्च सिलेब क्लाइंट को प्रोजेक्ट के शेफ देते हैं रनवीर कपूर, लंबे वक्से उनके क्लाइंट रह चुके हैं राकी भी उनकी क्लाइंट रह चुकी हैं अब हर्च ने राकी से जुड़ी कुछ मज़िदार बातें आमिंजास पॉडकास्ट पर बताएं उन्होंने ये भी बताया कि मील बिजनेस कैसे शुरू हुआ हर्च बोले, मैंने अपना करियर एक रेस्टरॉंट से शुरू किया फिर मैंने अपनी मील्स प्रेप सर्विस शुरू कर दी जैसे सर्विस है, मैंने इसी के साथ फिल्म इंडस्री के लोगों का काफी अटेंशन लिया वो साथ में ही ऐसे हुआ कि सर्विस का इंतिजार कर रहे थे उनकी डाइट के हिसाब से खाना पैक करके उन तक पहुचा देता था उस वक्तरनवीर कपूर भी हमारे क्लाइंट में से एक थे मेरनवीर, आल्या, अधितरोय कपूर, शाहित कपूर और राखी सावंत के लिए भी पकाता था इस पर हर्च बोले, यार मेरे पास उनके भेजे हुए कई फ्रोजी वाइट नोट्स थे वो अपनी प्रेफरेंस में बताते थे उनसे पूचा गया कि क्या वो वैसी ही इंसान है जैसी लोगों के सामने दिखती है हर्च ने बताया हाँ, उनके वाइट नोट्स है हम लोगों को जो पूरा टाइम दिखता है वही सच है वो वरत करती थी और साबू दाना खिचड़ी वांगती थी हम सोचते थे कि इसमें कहां से प्रोटीन है, कालिरी वगेरा मेंटेन कैसे होगा मुझे नहीं पता था कि उनके पास मेंटेनेंस के लिए ऐसा कुछ नहीं है वो सब कुछ खुद से मानेज कर लेती थी हर्च ने बताया कि ये करीब 10 साल पहले की बात है राकी फोन पर बारगेन भी करती है वहीं बोलती है बाबू नहीं होगा, बहुत फनी था मैं तो ऐसे ही किसो को याद करकर के कभी कबार हस लेता हूं राकी जैसी रियालिटी में टीवी पर देखती है वैसी ही मुझे देखती है रियालिटी में और टीवी पर उनके जिंदगी में कोई फर्क नहीं है ऐसे एपडेट्स के लिए देखते रहे है, Newswell India